आज यहाँ मैं आप सभी के साथ आप सभी की बहुत डिमांड पर शेयर कर रही हूँ स्पेशल रेसिपी, वो है सूजी के भटूरे। जैसे आप लोग कई बार बनाते हो तो लगता है कि हाँ हम सूजी के खा रहे हैं, बट जिस तरीके से मैं आप सभी के साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ ना, बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि हमारे भटूरे सूजी के हैं। साथ में हम बनाएँगे आज बिल्कुल रबड़ीदार खीर और छोले की सब्जी। बहुत ही सुपर टेस्टी बनते हैं भटूरे, बिल्कुल पता नहीं चलता कि हमने ये सूजी से बनाए हैं। पूरे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ रेसिपी शेयर करूंगी। Welcome to my channel. कैसे हैं आप सभी? तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हो। गारंटी है मेरी, एक बार बनाना ट्राई करना और अपने फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। तो देखिए यहाँ पर मैं सूजी ले रही हूँ। सूजी ग्राम्स में जा रही है हमारी 700 ग्राम और maida लेंगे हम इसमें 200 ग्राम। अगर आप चाहो तो मैदे की जगह यहाँ पर आटा भी ले सकते हो, बट जो थोड़ा सा टेक्सचर है वो मैदे से अच्छा आएगा, कलर भी अच्छा आएगा और थोड़ी सी जो बाइंडिंग है ना वो मैदे से ज़्यादा अच्छी मिलती है। अगर हम कप में बात करें तो लगभग फोर कप के करीब मैंने यहाँ पर सूजी ली है। 240 ml का ये हमारा कप है और maida लेंगे हम यहाँ पर 200 ग्राम। तो लगभग जो maida है हमारी डेढ़ कप के करीब हमारी maida है यहाँ पर। तो थोड़ा बहुत अगर चार कप सूजी ले रहे हो, एक कप maida ले रहे हो तब भी चलेगा। यहाँ मैंने चार कप सूजी और डेढ़ कप maida लिया है। ग्राम्स में अगर बात करें तो 700 ग्राम हमारी सूजी और 200 ग्राम maida है। यहाँ पर मैंने डाली है तीन चम्मच नॉर्मल शुगर। अब यहाँ पर डाल रहे हैं Baking powder और Baking soda, दोनों की क्वांटिटी सेम है। Baking powder one fourth plus one eighth and baking soda भी one fourth plus one eighth. ध्यान रखिएगा दोनों चीज़ें हमें कंपलसरी डालनी है। Baking powder one fourth plus one eighth and baking soda है हमारा one fourth plus one eighth. ठीक है, यहाँ पर मैं अभी नमक डालना भूल गई हूँ, थोड़ा सा ऑयल है हमारा इसमें दो टेबल स्पून। तो नमक मैं बाद में डालूंगी, आगे देखना वीडियो में, मैं भूल गई थी एक्चुअली नमक डालना। तो एक चम्मच हमें नमक डालना है इस स्टेज पर। यहाँ पर मैंने दही यूज़ किया है पूरा एक कप, अगर कप में लेंगे तो सवा कप के करीब जाएगा, थोड़ा सा ओवरफिल मैंने कर दिया। तो 300 ग्राम मैंने यहाँ पर दही लिया, बहुत ज़्यादा खट्टा दही नहीं है यहाँ पर। और पानी जो लिया है वो भी 300 ml के करीब यहाँ पर पानी लिया है। बिल्कुल नीट करके इसका आटा लगाएंगे। तो आटे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें भटूरे का आटा कैसा लगाना है। तो लगभग एक कप के करीब ही हमारा यहाँ पर पानी गया है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा है। तो देखिए इसका जो आटा है ना, देखिए इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी रहती है, बिल्कुल गीला, एकदम गीला, क्योंकि सूजी है इसमें। तो इसे चार से पाँच घंटे के लिए हमें रेस्ट पे रखना है। तो इस तरह की कंसिस्टेंसी का आप आटा लगा के रखना, क्योंकि अगर आपने टाइट लगाया तो फिर वो भटूरे में लगेगा कि हम सूजी के खा रहे हैं। अब ये देखिए मैं नमक डालना भूल गई थी, तो यहाँ पर मैंने अब एक चम्मच नमक ऐड कर दिया है। तो आटा बिल्कुल इस तरीके का ही लगाना है, गीला थोड़ा सा, और थोड़ा सा और पानी ले लेना और इस तरह से इस पे पूरे पे स्प्रेड करके ढक के इसे हमें चार से पाँच घंटे के लिए रेस्ट पे रख देना है। पानी ज़रूर लगाना और एक गीला कपड़ा यहाँ पर ढक देना है, ताकि पपड़ी वैसे आएगी नहीं, क्योंकि आटा है, सूजी मतलब गीला है, नहीं आएगी। ढककर हम इसे रख देंगे, तब तक बनाते हैं हम छोले की सब्ज़ी। तो मतलब चार से पाँच घंटे के लिए हम इसे रखने वाले हैं। तो देखिए, छोले की सब्ज़ी बन रही है तो कुछ हम इसमें खड़े मसाले डालेंगे। तो बहुत सिंपल सी, बेसिक सी बना रही हूँ, बट जिस तरीके से मैं बनाती हूँ ना, बहुत टेस्टी बनती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने दालचीनी, दो इलायची और काली मिर्ची, एक बड़ी इलायची, तेज पत्ते दो और थोड़ी सी मैं चलो चाय पत्ती डाल देती हूँ, क्योंकि मैं वैसे वो काले वाले जो छोले बनते हैं ना वो नहीं बना रही हूँ, रेगुलर छोले की सब्जी बना रही हूँ, बट इस जिस तरह से मैं बनाती हूँ ना बहुत टेस्टी लगती है। इवन मेरे घर पर अगर कोई आता है ना तो बस फर्स्ट डिमांड रहती है कि chole bhature, क्योंकि सुपर अच्छे बनते हैं। और हमेशा सूजी जिस तरह से बनाती हूँ इस तरह से ही बनाइएगा एक बार आप। तो हमने यहाँ पर मैंने रात भर जो है ना छोले भिगो के रख दिए थे, इसमें हमने छोले की पोटली, हल्दी और नमक डाल के इसे सिम गैस पे बनने देंगे। तब तक के लिए हम बनाते हैं kheer. kheer के लिए यहाँ पे मैंने क्या किया है, दो लीटर दूध ले लिया है और दो लीटर दूध में जाएँगे हंड्रेड ग्राम चावल और इसे रख देते हैं गर्म होने के लिए। थोड़ी देर हमने चावल को भिगोने के लिए रख दिया था धोकर। अब क्या कर रहे हैं, थोड़ा सा मैं इसमें केसर डाल देती हूँ दूध में, जिससे कलर है ना इसका बहुत अच्छा सा आ जाएगा और साथ साथ बॉईल होता रहेगा तो चार पाँच स्ट्रेन में ही मतलब kheer का कलर काफ़ी अच्छा आ जाएगा। तो साथ साथ दूध के साथ साथ उबलता रहेगा। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा वीडियो इसको स्किप हो गया, चावल उसके अंदर डाल दिए हैं kheer के अंदर। बीस मिनट भिगोए और हाथ से थोड़ा सा मैश करके मैंने चावलों को उसके अंदर ऐड कर दिया। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स यहाँ पर कट कर रहे हैं kheer के लिए, कुछ काजू, पिश काजू, बादाम, किशमिश और गोला, जो पसंद है वो अपनी इच्छा से ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। थोड़ा सा एक चम्मच के करीब यहाँ पर मैं इलायची पाउडर डालूंगी और स्लाइसर से भी मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, जो हमारा कोकोनट है इसे भी कट कर लेंगे। अब kheer हमारी गाढ़ी हो रही है, सब्जी की तब तक तैयारी कर लेते हैं, मतलब इसके मसाले वगैरह हम पीस लेते हैं, ड्राई फ्रूट्स भी हमारे कट चुके हैं। तो यहाँ पर देखिए खलबट्टे में मैंने थोड़ी सी आठ दस कली लहसुन की, दो से तीन हरी मिर्ची और अदरक यहाँ पे लेके इसको अच्छे से बिल्कुल कूट लेंगे। आप चाहो तो पेस्ट बना लो, मैंने पेस्ट नहीं बनाया, सिंपल इसको इस तरह से मतलब हल्का सा दरदरा कर लिया। कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में डाला है थोड़ा सा ऑयल, तीन टेबल स्पून के करीब यहाँ पर ऑयल ले लिया है। ऑयल गर्म हो रहा है तब तक हमें यहाँ पर मैंने प्याज को कट करके रखा है। इसकी बिल्कुल प्यूरी नहीं बना रही हूँ, प्यूरी बनाने की जगह इसको पल्स मोड पर पीस रहे हैं, मतलब चला रही हूँ बंद कर रही हूँ तो थोड़ा सा मतलब दरदरापन रहेगा, कुछ पीसेस रहेंगे और कुछ थोड़ा सा पिस जाएंगे। तो इस तरह का देखिए मेरा जो टेक्सचर है ना प्याज का वो इस तरह का रहता है। देखिए अब हमने डाल दिया है इसके अंदर जीरा और हमने जो अदरक लहसुन और हरी मिर्ची को पीसा था वो मैंने यहाँ पर इसमें तेल में डाल दिया है। तो ये देखिए इसे भी थोड़ा सा मतलब भुनने देंगे अच्छे से। जब एक बार ये भुन जाएगा ना, उसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे हमारे पिसे हुए प्याज। मतलब प्यूरी नहीं है प्याज की, बट आ, मतलब बिल्कुल बारीक चॉप नहीं है, थोड़ा सा दरदरा इस तरह का है। तो इस तरह से मैं हमेशा जब भी छोले की सब्जी बनाती हूँ ना तो इस तरह के प्याज डालती हूँ। तो थोड़ा ऐसे भुनेंगे, मतलब थोड़ा गोल्डन कलर आने तक। तो उसके बाद यहाँ पर मैंने चार से पाँच जो टमाटर लिए उसकी प्यूरी बना ली। टमाटर की प्यूरी बनाई है और इसे डाल दिया इसमें कढ़ाई के अंदर। छोले की सब्जी पक रही है, इसके अंदर हम डाल रहे हैं दो चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है, थोड़े से छोले ज़्यादा हैं, एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच के करीब यहाँ पर डाला है मैंने रेड चिली पाउडर। अब छोले मसाला डाल रही हूँ मैं यहाँ पर चार चम्मच, बाकी टेस्ट के अकॉर्डिंग कि आपको कितना चाहिए, चार से पाँच चम्मच भर के छोले मसाला डाला है। और टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दिया है नमक, क्योंकि छोले मसाला जैसे मार्केट डिपेंड करता है कि आप मार्केट का यूज़ कर रहे हो घर का, ये मेरा घर का है। और थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल के इसे हम पकने देंगे अच्छे से। और थोड़ी सी मैंने यहाँ पे कश्मीरी एक चम्मच के करीब कश्मीरी रेड चिली पाउडर और डाल दी, ताकि कलर जो है ना सब्जी का बहुत बढ़िया सा आ जाए। ढककर इसे पकने देंगे। अब इसके बाद देखिए हमारी जो छोले हैं वो भी कुक हो चुके हैं। हमारी जो ये पोटली है इसे साइड में कर देते हैं। और अगर आपको काले वाले छोले चाहिए होते हैं ना तो चाय की पत्ती अच्छे से डालिएगा और हल्दी मत डालिएगा उबालते टाइम। और अनारदाना होना तो जब सब्जी बना रहे हैं तो उसमें अनारदाना भी ऐड ऑन कर सकते हैं, बट मैंने अनारदाना नहीं था तो स्किप कर दिया। बट इस सिंपल सी सब्जी ये बहुत टेस्टी लगती है। अब थोड़े से छोलों को मैं इस तरह से स्पैचुला से क्या इसे मैश कर लेती हूँ, तो थोड़े बहुत मैश हो जाएंगे। अभी देखिए मसाला है ना काफ़ी हद तक पक चुका है, मतलब एक इकट्ठा होने लग गया। तो मैं इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल के इसे थोड़ा सा और पकाऊंगी, क्योंकि नीचे से लगने लग गया था। थोड़ा सा पानी डाल के इसे थोड़ी देर और कुक होने देंगे अच्छे से पाँच से छः मिनट के लिए। और छींटे आते हैं थोड़ा सा ध्यान से करिएगा या फिर ढक के इसे पकाइएगा। तो इसका जो कलर है ना थोड़ा सा और अच्छा था, बट जो फ़ोन है उसमें इतना अच्छा नहीं दिख रहा है। देखिए मसाला पक गया तो उसके बाद मैंने क्या किया, हमारा जो कुकर था इसके अंदर इसमें मैंने जो सारा मसाला है ना वो डाल दिया। <laughs> ये देखिए, बट अभी ये थोड़ा और आ, मतलब सब्जी हमारी पकेगी। मैंने इसको इस बर्तन में खाली कर दिया क्योंकि वो अच्छे से विजिबल नहीं हो रही थी। सब्जी का कलर थोड़ा सा और अच्छा है, वीडियो में उतना प्रॉपरली नहीं दिख रहा अभी ये, क्योंकि टाइम लगेगा भटूरे बनने में, सब्जी जब तक गाढ़ी हो जाएगी। तो थोड़ा सा मैं इसकी conistncy हल्की सी पतली रख रही हूँ अभी इनिशियली, बाकी बाद में ये गाढ़ी हो जाएगी। अब इसमें हम एक ऊपर से एक तड़का और लगाएंगे जिससे सब्जी का कलर, रंग, रूप और बढ़िया बेहतर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा ऑयल ले लिया, साथ में मेरी सिस्टर क्या कर रही है, मैंने kheer बोल दिया था कि बीच बीच में kheer को चला देना, तब तक मैं ये छोले और ये सारा काम कर लेती हूँ। तो ये देखिए kheer है ना, मतलब मैं बोलूँगी तभी अच्छी लगती है, काफ़ी मतलब ये आधी रह, रह जाएगी, करीब आधी से थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी, ज़्यादा ज़्यादा। तेल में मैंने स्लाइस की हुई हरी मिर्ची डाल दी, आप चाहो तो अदरक के जुलियंस भी डाल सकते हो। और थोड़ा सा सावधानी से थोड़ा सा छींटे आते हैं। और गैस को कर दिया है बंद। उसके बाद इसमें डालेंगे रेड चिली पाउडर, क्योंकि थोड़ा सा ठंडा होने पर, क्योंकि होता क्या है कि एकदम से गर्म तेल में ना रेड चिली जल जाती है। और यहाँ पे देखिए थोड़ा ये तड़का जो है ना हम सब्जी के ऊपर लगा देंगे। तो ये देखिए हमारी सब्जी तैयार है और इसमें गई हमारी कसूरी मेथी। एक बार ट्राई कीजिएगा इस तरह से, बहुत ही टेस्टी बनती है। अब ये देखिए हमारी kheer है ना काफ़ी हद तक हो चुकी है। अब इसमें मैं शक्कर डाल रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ सौ ग्राम से थोड़ा कम डाला है, बाकी आप अपने हिसाब से डेढ़ सौ सौ मतलब डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम डाल सकते हो। मैंने डेढ़ सौ ग्राम के करीब यहाँ डाला है। जितने भी ड्राई फ्रूट्स यहाँ पर चॉप किए थे, सारे ड्राई फ्रूट्स मैंने डाल दिए हैं। अगर आपको इसका फ्लेवर और इन्हेंस करना है तो तकरीबन वन फोर्थ के करीब मिल्क पाउडर लेके दूध में मिक्स करके वो भी अब इस स्टेज पर ऐड कर सकते हो। थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया, उससे टेस्ट है ना बहुत ही बढ़िया सा आता है। तो देखिए हमारी kheer है ना बन गई है, सब्जी भी हमारी बन गई है। अब आते हैं हम चलिए भटूरी के तरफ। <clears throat> तो यहाँ पर देखिए मैंने जो भटूरे का आटा है ना इसको चार से पाँच घंटे रखा। तो देखिए पहले और अब की conistncy में कितना अंतर है, मतलब सॉफ्ट हो गया, आटे जैसा हो गया। थोड़ा सा ऑयल लेके इसे और नीट कर देते हैं ताकि हाथ में नहीं चिपकेगा। होता क्या है, जैसे हम लोग, कई लोग बिलता नहीं है, आ, हमारे जो भटूरे नहीं बिलते हैं। भटूरे अगर आपको अच्छे बनाने हैं आटे को सॉफ्ट रखिएगा, तभी सूजी के भटूरे सॉफ्ट बनेंगे। अगर आटा टाइट रखा आपने तो उतने अच्छे नहीं बनेंगे, क्योंकि होता है क्या कई बार कई लोग आटा लगा के बेलते हैं, बट मत बेलिएगा। मैंने हल्का सा देखिए तेल लगाया और उसको नहीं उठा रही हूँ मैं भटूरे को, बेलन से सिर्फ मैं अपना जो ये चकला होता है ना इसको मूव कर रही हूँ, उसको भटूरे को बिल्कुल नहीं उठा रही हूँ। और तेल को गर्म करने रख दिया। इसमें होता क्या है, भटूरे में ध्यान रखिएगा तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो देखिए डाला, डालते ही भटूरा है ना खुद ही फूल के ऊपर आ जाता है, है ना। अभी ये फर्स्ट है, फर्स्ट में थोड़ा सा ही रहता है, बट जैसे आगे आगे बनते हैं ना तो एकदम से पूरा फूलता है। बट देखिए ये कितना अच्छा फूला है, बिल्कुल शानदार वाला, है ना। एक और आप लोगों को दिखाती हूँ। तेल थोड़ा सा अच्छा ही गर्म होता है इसमें, अगर तेल कम गर्म होता है तो नहीं फूलता, बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनते हैं, बिल्कुल भी ऑयली नहीं। तो ये देखिए हमारा एक बन चुका है और ये देखिए दूसरा भी, मतलब डालने की ज़रूरत ही नहीं होती, स्पून लगाने की ज़रूरत ही नहीं होती। हमारा जो करछी होता है जैसे कढ़ाई में डालते हैं फूल के अपने आप ऑटोमेटिक ऊपर आ जाता है। तो एक बार ट्राई कीजिएगा ज़रूर से ज़रूर ये रेसिपी। I hope आप सभी को पसंद आई होगी। चलिए थाली सर्व करते हैं। हमारी kheer, छोले की सब्जी और साथ में गोल गोल गुब्बारे जैसे फूले हुए भटूरे। कमेंट जरूर करना और थोड़ा सा सैलेड की रेसिपी कैसी लगी और आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हो तो please like, share and comment. Thank you देखने के लिए video. Thank you so much. जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।